नमस्कार स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Arya Edu Tech में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सर्कुलर मोशन। ये सर्कुलर मोशन का थर्ड लेक्चर है। इससे पहले अगर जब आपने इसके पहले वाले दोनों लेक्चर नहीं देखा है तो पहले उसे देख लें, उसके बाद इसे कंटिन्यू करें। तो पहले और दूसरे लेक्चर में मैंने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और एंगुलर वेलोसिटी बताया था, और ये तीसरा लेक्चर जिसमें मैं एंगुलर एक्सेलरेशन बताऊंगा। तो देखिए कि एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होता है। जैसा कि आप जानते हैं लीनियर एक्सेलरेशन में क्या होता है, rate of change of velocity per unit time is called acceleration. उसी टाइप से it is defined as the the rate of change of angular velocity. सिर्फ वेलोसिटी की जगह पर यहाँ पर क्या हो गया, angular velocity, the rate of change of angular velocity per unit time of a particle moving in circular path. अगर पार्टिकल आपका सर्कुलर पाथ पर मोशन कर रहा है, ठीक है, और जिस रेट से उसका क्या एंगुलर वेलोसिटी चेंज कर रहा है, एंगुलर वेलोसिटी जिस रेट से चेंज करेगा वही रेट क्या कहलाएगा आपका, तो एंगुलर एक्सेलरेशन कहलाएगा। एंगुलर एक्सेलरेशन को हम लोग अल्फा से डिनोट करते हैं, ग्रीक लेटर है अल्फा, उसी से हम लोग डिनोट करते हैं। तो अल्फा इक्वल टू क्या होता है, d omega by d t, मतलब the rate of change of angular velocity per unit time, d omega by d t हो गया। ये हो गया आपका एंगुलर एक्सेलरेशन। इसका ऐसा यूनिट क्या होगा, तो ऐसा यूनिट हो जाएगा radian per second square. Radian per second square होता है इसका ऐसा यूनिट। और जो ये भी क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। एंगुलर एक्सेलरेशन भी क्या चीज़ है, तो वेक्टर क्वांटिटी है। रेडियन पर सेकंड स्क्वायर इसका ऐसा यूनिट होता है और वेक्टर क्वांटिटी है। जब वेक्टर क्वांटिटी है तो इसका डायरेक्शन भी होगा, तो डायरेक्शन क्या होगा, इसका भी डायरेक्शन जो होता है आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का, एंगुलर वेलोसिटी का, उसी टाइप से इसका भी होता है परपेंडिकुलर टू द प्लेन। अगर मोशन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, अगर मोशन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो इनवर्ड द प्लेन, अगर मोशन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो आउटवर्ड द प्लेन। मतलब कि अगर घड़ी के दिशा में चलेगा, मोशन होगा घड़ी के दिशा में, तब क्या हो जाएगा इसका इनवर्ड द प्लेन, मतलब कि प्लेन के अंदर की ओर। और अगर जब एंटी क्लॉकवाइज मोशन होगा तो आउटवर्ड द प्लेन। ठीक है, ये आप लोग समझ गए। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि relation between angular acceleration and linear acceleration, कि रिलेशन क्या है एंगुलर एक्सेलरेशन और लीनियर एक्सेलरेशन के बीच में। तो from the relation between angular velocity and linear velocity से हम लोग चलेंगे। जो रिलेशन है एंगुलर वेलोसिटी और लीनियर वेलोसिटी का, वो हम लोग पिछले वीडियो में फाइंड किए थे, तो उसको मैंने यहाँ पर लिख दिया है। वो क्या होता है, v equal to r omega, मतलब linear velocity equal to radius into angular velocity.
ठीक है, v equal to r omega, इससे आप लोग जानते होंगे, पिछले वीडियो में देखा होगा। इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं both side with respect to time, time के रिस्पेक्ट में इसको दोनों साइड हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे, तब क्या होगा बच्चों, देखिए कि यहाँ पर d v by d t, v को अगर जब रिस्पेक्ट करेंगे, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d v by d t हो जाएगा, और ये आर ओमेगा है, इसको भी डिफ्रेंशिएट कर दिए तो आर आपका क्या है sir, radius of the circular path, ये कांस्टेंट है, ये पूरे सर्कुलर पाथ में कहीं पर बदलेगा नहीं। तो radius of the circular path ये आर कांस्टेंट है तो बाहर आ गया, तो d omega by d t हो गया। और यहाँ पर अभी आपने देखा कि d omega by d t equal to क्या होता है, अल्फा होता है, तो d omega by d t को हमने अल्फा लिख दिया। और d v by d t from the definition of linear acceleration, from the definition of linear acceleration d v upon d t क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है। The rate of change of velocity per unit time is called acceleration, इसे मैंने ए लिख दिया, तो ए इक्वल टू क्या हो गया, आर अल्फा हो गया। मतलब क्या हुआ भाई, linear acceleration equal to radius into angular acceleration, ये आ गया आपका रिलेशन। तो आप लोग समझ गए कि linear acceleration equal to क्या होता है, रेडियस इनटू एंगुलर एक्सेलरेशन, ये आपका रिलेशन हो गया। इसके बाद हम लोग देखेंगे जिस टाइप से हम लोग रेक्टिलिनियर मोशन में थ्री इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ते हैं, जैसा कि v equal to u plus a t, s equal to u t plus half a t square, और v equal to u square, v square plus u square जो हम लोग पढ़ते हैं, u square plus two s, ठीक है, पढ़ते हैं हम लोग v square equal to u square plus two s. उसी टाइप से इसमें भी हम लोग जो है तीन इक्वेशन को डिराइव करेंगे, और वो कैसे होगा जो देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए तो हम लोग अब इक्वेशन ऑफ एंगुलर मोशन को डिराइव करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इसे हम डायरेक्ट जो है with the help of linear equation of motion जो है आपका उसी के हेल्प से डिराइव करेंगे। उसके बाद हम लोग इसको जो डिफ्रेंशिएट करके भी डिराइव करेंगे। तो देखते हैं क्या है जो सबसे पहले जो है इजी मेथड से जो है बेसिक मेथड से हम लोग करते हैं with the help of linear equation of motion से। तो देखिए equation of angular motion, consider a particle moving on a circular path. एक पार्टिकल को हम लोग कंसीडर किए हैं जो कि आपके सर्कुलर पाथ पर मोशन कर रहा है ऑफ रेडियस आर, जिसका रेडियस कितना है, आर है, ठीक है, with constant angular acceleration alpha, और उसका एंगुलर एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट है, वो कितना है भाई, तो अल्फा है, ठीक है। और उसमें क्या है, हम लोग कुछ जो है चीज़ों को यहाँ पर लेट माने हैं। तो देखिए omega naught equal to initial angular velocity. Initial angular velocity को हम लोग क्या लिखेंगे, ओमेगा नॉट लिखेंगे। ओमेगा फाइनल जो है एंगुलर वेलोसिटी होगा, टी जो है टाइम इंटरवल, अल्फा क्या है एंगुलर एक्सेलरेशन है, और थीटा क्या है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है। ये चीज़ को हम लोग इतना जान रहे हैं। और इसके बाद ये तीन equation of motion for linear motion हम लोग ये जानते हैं। V equal to U plus A T, S equal to U T plus half A T square and V square equal to U square plus two A S. ये तीन रिलेशन को हम लोग तो जानते हैं और तीन रिलेशन अभी हम लोग जो है डिराइव भी किए हैं। S equal to R theta मतलब कि linear displacement equal to radius into angular displacement. दूसरा रिलेशन हम लोग डिराइव किए थे दूसरे वीडियो में, v equal to R omega मतलब कि linear velocity equal to radius into angular velocity. और तीसरा रिलेशन जो इसी वीडियो में हम लोग डिराइव किए हैं, A equal to R alpha मतलब कि linear acceleration equal to radius into angular acceleration. ये तीन रिलेशन का यूज करेंगे हम लोग इस तीन इक्वेशन में, और हम लोग तीन इक्वेशन को फाइंड करेंगे किसके लिए, फॉर एंगुलर मोशन। तो देखिए सबसे पहले जो है हम लोग यूज करते हैं पहले वाले का। तो देखिए पहला वाला में क्या है, v equal to U plus A T. तो देखिए यहाँ पर हम लोग जानते हैं बी यूज क्या करेंगे भाई, v equal to हो जाएगा आर ओमेगा, ये तो हम लोग जान गए, ठीक है, v equal to R omega हो गया। दूसरा चीज है u, तो u क्या है आपका इनिशियल वेलोसिटी, v जो है आपका फाइनल वेलोसिटी था, तो इसमें हम लोग फाइनल एंगुलर वेलोसिटी वाला ओमेगा लिख दिए, और u हमारा इनिशियल वेलोसिटी है तो इसमें इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी वाला r यहाँ पर ओमेगा नॉट दे देंगे, तो यहाँ क्या हो जाएगा r ओमेगा नॉट, और a equal to R alpha ये तो लिखा हुआ है, और t तो t रहेगा ही, ठीक है, a equal to R alpha, ये तीनों का यूज करेंगे यहाँ पर और इसको पुट कर देंगे। तो देखिए v equal to तो r omega equal to u हो गया r omega naught plus r alpha into t। अब देखिएगा आप लोग कि ये t r और r जो है ये आपका कॉमन हो जाएगा, तो r omega into r omega naught plus alpha t, ये हो गया। और ये आर से ये आर आपका कट गया, तो ओमेगा नौ equal to omega naught plus alpha t, ये रिलेशन आपका एक आ गया, एक रिलेशन आ गया। First equation of angular motion यही होता है, omega equal to omega naught plus alpha t. इसको हम लोग जब फाइंड कर लिए हैं तो ऊपर में लिख देते हैं omega equal to omega naught plus alpha t. ये हम लोग एक इक्वेशन को फाइंड कर लिए हैं। चलिए अब इसे हम लोग यहाँ पर लिख दिए। अब दूसरा इक्वेशन का हम लोग फाइंड करते हैं, ये आप लोग देख लिए। अब इसे हम मिटा देते हैं और इसके बाद दूसरा इक्वेशन का हम लोग यूज करते हैं। हम्म। देखिएगा एस इक्वल टू क्या है भाई, U T plus half A T square. यहाँ पर देखेंगे कि हमारा एस है v equal to R omega, यहाँ भी है ही नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एस है तो S equal to R theta, ये पहला वाला इक्वेशन, इसका यूज करेंगे। यू हो गया आपका आर ओमेगा नॉट, ये हो गया, और टी तो टी है ही, इसको यूज करेंगे तो R theta equal to U के जगह पर R omega into T plus half alpha, ये इक्वल टू आर अल्फा हो जाएगा, R alpha into T square. अब देखिएगा यहाँ से भी हम लोग जो है क्या करेंगे, आर को कॉमन ले लेंगे, आर को कॉमन ले लेंगे, तब क्या हो गया ओमेगा टी। देखिए ये ओमेगा नॉट होगा भाई, क्योंकि ये यू न है तो यू में आर ओमेगा नॉट न होगा, आर तो omega naught T plus half alpha T square, ठीक है। और ये वाला फिर आर से आर कट गया आपका, आर से आर जब कट गया तो थीटा इक्वल टू हो गया omega naught T plus half alpha T square. ये हो गया second equation of motion for circular motion, ठीक है। Second equation of motion for circular motion. देखिएगा इसमें क्या हो गया, थीटा क्या है तो angular displacement equal to initial angular velocity into time equal plus half into angular acceleration into time का स्क्वायर। तो इसे मैं लिख देता हूँ theta equal to omega naught T plus half alpha T square. ये दूसरा इक्वेशन भी आ गया हमारा। अब इसके बाद हम लोग तीसरे इक्वेशन को फाइंड कर लेंगे।
तीसरा इक्वेशन अब देखेंगे, तीसरा इक्वेशन क्या है हमारा भाई, तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि v square is equal to U square plus two A S. अब देखेंगे इसमें हमें क्या क्या जरूरत पड़ेगा, तो एस का ज़रूरत है, यू का ज़रूरत है, ए का भी ज़रूरत है, और v equal to R omega हम लोग जानते हैं। ये इसको हम लोग पुट कर देंगे यहाँ पर इस इक्वेशन में, तब क्या हो जाएगा, v equal to R omega का square plus R omega naught का स्क्वायर प्लस टू ए का जगह पर हो जाएगा आर अल्फा, आर अल्फा और एस के जगह पर हो जाएगा आर थीटा। अब देखेंगे हम लोग कि यहाँ से हमारा आर स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, बच जाएगा क्या, तो ओमेगा नॉट का स्क्वायर प्लस यहाँ पर देखिएगा आर इंटू आर, तो आर स्क्वायर बाहर आ गया, प्लस बच गया टू अल्फा थीटा, यही ना बच गया, टू अल्फा और थीटा बच गया हमारा। और इधर क्या था, तो आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर, ये आर स्क्वायर से ये आर स्क्वायर खत्म, और बच गया omega square equal to omega naught square plus two alpha theta. ये हमारा तीसरा इक्वेशन ऑफ मोशन आ गया फॉर सर्कुलर मोशन। इसे मैं लिख देता हूँ ऊपर, omega square equal to omega naught square plus two alpha theta. ये हो गया आपका तीनों equation of motion for circular motion. ये आप लोग बेसिक मेथड से सीख गए फाइंड करना, बहुत ही इजी है। आप लोग ये तीनों इक्वेशन को ध्यान में रखेंगे तभी आपका न्यूमेरिकल बनेगा। न्यूमेरिकल का मैं पीडीएफ भी डाल दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में, आप लोग उसे देखते रहेंगे और बनाने का प्रयास करेंगे, तभी आप लोग सफल हो पाएंगे। देखिए अब इसके बाद मैं इसे जो है बाय द कैलकुलस मेथड से जो है मैं इसे फाइंड करूंगा डिफ्रेंशिएट करके, और इंटीग्रेशन का भी वहाँ पर यूज होगा। तो अगर आप लोग डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन नहीं देखें तो कोई मैथ वाले टीचर से सीख ले कि वो क्या होता है कैसे होता है, चूँकि मैंने उसका डिटेल यहाँ पर ज़्यादा मैं नहीं डिस्कस करूँगा। तो आगे देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए तो अब बाय द कैलकुलेशन मेथड हम इसे फिर से फाइंड करेंगे। तो इसमें सब चीज़ें वही है, यहाँ तक तो आप लोग देख रहे होंगे। अब इसके आगे हम लोग जो है कुछ चेंजेस कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक पार्टिकल है, consider a particle moving on a circular path of radius R with constant angular acceleration alpha, जिसका कांस्टेंट एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है और रेडियस क्या है, आर है, जिसमें हम लोग इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी को ओमेगा नॉट माने हैं। ओमेगा क्या है, फाइनल एंगुलर वेलोसिटी, टी क्या है, टाइम इंटरवल, अल्फा क्या है, तो एंगुलर एक्सेलरेशन, और थीटा क्या है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। अब देखिए by the definition of angular acceleration आप लोग जानते हैं अल्फा इजकल टू क्या होता है, d omega by D T होता है। Alpha is equal to d omega by D T, the rate of change of angular velocity per unit time, ठीक है। तो ये alpha equal to d omega by D T, तो ये डी टी को हम लोग लेके चले गए इधर, तो डी ओमेगा और क्या हो गया, अल्फा डी टी। अब इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेट कर रहे हैं, दोनों साइड इंटीग्रेट कर रहे हैं, ये डिफिनेट इंटीग्रेशन हो रहा है। तो देखिए डी ओमेगा और इधर क्या हो गया, डी अल्फा। ओमेगा आपका कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, ओमेगा क्या है भाई, तो ये वेलोसिटी है, एंगुलर वेलोसिटी है। एंगुलर वेलोसिटी तो इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी से फाइनल एंगुलर वेलोसिटी तक वेरी करेगा। इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी कितना है, तो ओमेगा नॉट है, और फाइनल एंगुलर वेलोसिटी कितना है, तो ओमेगा है। ये यहाँ से यहाँ तक वेरी करेगा। और ये क्या है, अल्फा है। तो अल्फा क्या चीज़ है आपका भाई, तो अल्फा कांस्टेंट है, constant angular acceleration, angular acceleration ये हो गया। इसको हम लोग यहीं पर आने दिए। टी जो है जिसके रिस्पेक्ट में हम लोग इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो ये टी जो है कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रहा है, तो टाइम जहाँ से आपका पार्टिकल मोशन करना स्टार्ट किया, मतलब उस समय time t equal to zero है, और कहाँ तक, जब तक हम लोग उसको कंसीडर कर रहे हैं, मतलब टी इक्वल टू टी तक हम लोग इसको मानेंगे। तो डी ओमेगा का क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ओमेगा हो जाएगा, और ये आपका लिमिट हो गया omega naught to omega, alpha constant है तो बाहर हो गया, और डी टी का टी हो जाएगा, ये जीरो से टी तक आपका वेरी करेगा। इसमें क्या होता है, ओमेगा में से ओमेगा नॉट को हम लोग माइनस कर दिए, यहाँ पर पुट कर दिए वैल्यू, और इसी टाइप से अल्फा, जैसा कि इंटीग्रेशन के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इंटीग्रेशन का यहाँ पर मैं डिटेल आपको नहीं दे रहा हूँ, इंटीग्रेशन आप लोग देख लेंगे किस टाइप से होता है, जो उसका रूल यही प्रोसेस है, ठीक है। फिर जो है यहाँ पर टी का वैल्यू रखेंगे तो टी माइनस टी का फिर से जीरो रखेंगे तो माइनस जीरो तो जीरो ही हो जाएगा, तो अल्फा टी हो जाएगा। तो omega minus omega naught equal to alpha T आ जाएगा, और इस ओमेगा नॉट को इस साइड लेकर चले जाएंगे तो जो रिलेशन हम लोग पहले फाइंड किए थे वही आ गया, omega equal to omega naught plus alpha T, ये हो गया आपका, ठीक है, रिलेशन आपका first equation of motion for circular motion. अब इसके बाद आते हैं हम लोग सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन के लिए, तो फिर से हम लोग इसी इक्वेशन का जो है यूज यहाँ पर करेंगे, जैसा कि आप देख रहे होंगे omega equal to omega naught plus alpha T. और हम लोग ये जानते हैं कि omega equal to d theta by d t होता है, the rate of change of angular Displacement per unit time, ठीक है, इज कॉल्ड एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। तो omega is equal to d theta by d t, तो ओमेगा के जगह पर हम लोग लिख दिए d theta by d t, ठीक है। Omega naught plus alpha t जैसा है वैसा ही रह गया। अब इस टी को उठा के हम लोग इधर मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है, ये यहाँ पर चला गया आपका जैसे ही। तो देखिए ये d theta is equal to क्या हो गया, omega naught plus alpha t into d t. अब देखिए इसको इंटीग्रेट हम लोग फिर से कर रहे हैं बोथ साइड, तो डी थीटा ये आपका कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, तो थीटा जिस समय आपका यहाँ पर है उसमें थीटा इज इक्वल टू क्या है, जीरो है, कोई एंगल नहीं बन रहा। और कहाँ तक हम लोग कंसिडर कर रहे हैं, जहाँ तक पार्टिकल जा रहा है, तो डी थीटा इसको जो हम लोग थीटा में ले लिए। उसी टाइप से इसको जो हम लोग दोनों से मल्टीप्लाई कर दिए तो ये omega naught into d t हो गया। और ये टाइम आपका कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा भाई, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि time t equal to zero से लेकर के टी इक्वल टू टी तक वेरी करेगा, मतलब कि जब तक हम लोग कंसिडर कर रहे हैं टी इक्वल टू टी, तो omega naught into d t हो गया। ये आपका alpha t into d t, ये इसमें आपका अल्फा क्या चीज़ है भाई, कांस्टेंट है, अल्फा कांस्टेंट है टी डी टी, और ये जो है टी इक्वल टू जीरो से लेकर टी इक्वल टू टी तक जो है आपका वेरी करेगा। मैंने लिमिट सबका पुट कर दिया। उसके बाद देखिए डी थीटा का इंटीग्रेशन थीटा होता है, मैंने लिख दिया, और इसका लिमिट हो गया zero to theta. Omega naught देखिए जिसके रिस्पेक्ट में हम लोग करते हैं डी इंटीग्रेट, तो डी टी के रिस्पेक्ट में हम लोग टाइम के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो टाइम के रिस्पेक्ट में ये आपका क्या हो जाएगा, कौन इसमें कोई भी जो है क्या इनिशियल जो है क्या है एंगुलर वेलोसिटी है, तो ये जो है टाइम के रिस्पेक्ट में कांस्टेंट है, इस चलते कांस्टेंट है तो बाहर आ गया। इसका लिमिट लगा दिए जीरो टू टू, जीरो से लेकर के टी तक, और इस टाइप से यहाँ पर अल्फा तो लिखा हुआ है ऊपर में ही, ये कांस्टेंट एंगुलर एक्सेलरेशन है वो कांस्टेंट है टी डी टी। तो टी का जो है क्या हो जाएगा, टी का कुछ नहीं पावर है तो पावर वन है, ठीक है, तो वन प्लस वन टू हो गया, बाई टू हो जाएगा, समझ गया आपका इसका इंटीग्रेशन। और टी से जीरो से लेकर के टी तक जो है आपका ये वेरी करेगा। हमने सब लिमिट लगा दिया। उसके बाद ये थीटा माइनस जीरो हो जाएगा तो थीटा बचेगा omega into t minus zero, तो ये भी जो है जीरो वाला कहानी खत्म हो जाएगा, तो ओमेगा टी हो गया, ओमेगा नॉट टी हो गया। ये जो है अल्फा टी स्क्वायर माइनस और टी यहाँ जीरो करेंगे वो कहानी खत्म हो गया आपका, तो टी स्क्वायर बच गया। तो ये आपका रिलेशन हो गया theta equal to omega naught t plus alpha t square by two. ये आपका सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन हो गया फॉर सर्कुलर मोशन। ये आपका दोनों रिलेशन आप लोग देख लिए, इक्वेशन आ गया। अब हम लोग चलते हैं तीसरे की ओर। तो तीसरे की ओर चलने से पहले आइए देखते हैं, इसे मैं अब हटा देता हूँ यहाँ पर।
चलिए इतना में हो जाएगा आपका काम। देखिए आप लोग जानते हैं अल्फा इजकल टू क्या होता है, d omega by d t होता है। आप लोग इस चीज को जानते हैं अल्फा क्या है भाई, तो ये है एंगुलर एक्सेलरेशन। एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होता है भाई, तो the rate of change of angular velocity per unit time is called angular acceleration. तो alpha is equal to d omega by d t. इसमें हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा जो है ना अपना एक ट्रिक अपना रहे हैं कि डी ओमेगा और इसको डी थीटा से हम लोग मल्टीप्लाई भी कर देंगे और डिवाइड भी कर देंगे। अब देखिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये जो डी टी आपका यहाँ था उसको हम लोग यहाँ पर लिख दिया और डी थीटा से ऊपर नीचे अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं हम लोग इस टाइप से तो इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये डी थीटा से डी थीटा आपका कट जाएगा। अब देखिए हम लोग आगे इसमें क्या करते हैं, जो अल्फा इजकल टू क्या हो गया कि d omega by d theta रह गया और d theta by d t, d theta by d t क्या होता है भाई, तो ओमेगा होता है, तो इसको लिख देते हैं omega d theta by d t. और ये वाला डी थीटा को यहाँ पर लेकर चल जाते हैं, तो क्या हो गया alpha into d theta equal to omega d omega हो गया। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये alpha d theta equal to omega d omega हो गया। इसको भी हम लोग इंटीग्रेट कर देते हैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट कीजिए आप लोग, अल्फा इंटू डी थीटा हो गया और ये हो गया ओमेगा इंटू डी ओमेगा। अब देखिए इसमें थीटा आपका कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, तो जीरो से लेकर के थीटा तक वेरी करेगा। ओमेगा यहाँ पर देखिए आपका किसके रिस्पेक्ट में आप कर रहे हैं इंटीग्रेट, तो ओमेगा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। ओमेगा कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, तो इनिशियल वेलोसिटी से लेकर के फाइनल वेलोसिटी तक ये वेरी करेगा, मतलब कि ओमेगा नॉट से लेकर के ओमेगा तक वेरी करेगा। ये आपका इसका रेंज हो गया। ये मैंने अपर लिमिट और लोअर लिमिट उसका लगा दिया। अब देखिए ये जो है आपका अल्फा क्या चीज़ है भाई, तो अल्फा कांस्टेंट है, इसको मैंने एंगुलर एक्सेलरेशन को बाहर कर दिया। थीटा का क्या हो जाए, डी थीटा का हो जाएगा थीटा, इसका लिमिट लगा दीजिए अब zero to theta equal to omega का क्या हो जाएगा, तो ओमेगा का हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर बाई टू, ठीक है, ओमेगा स्क्वायर बाई टू। और ये वेरी कहाँ से कहाँ तक करेगा, तो ओमेगा नॉट से लेकर के ओमेगा तक वेरी करेगा। मैंने ये लिख दिया। अब इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए हाँ चलिए लाइन को भी हटा देते हैं। देखिए तो ये अल्फा, ये जो थीटा माइनस जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये आपका थीटा माइनस जीरो, तो थीटा ही सिर्फ बचेगा, ठीक है। अल्फा थीटा इजकल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग लिमिट लगा देंगे, हाफ को पहले बाहर कर देते हैं और उसके बाद ओमेगा स्क्वायर माइनस ये वाला लिमिट कर देंगे ओमेगा नॉट का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। अब कोई दिक्कत नहीं। अब इसको हम लोग ये टू को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दें, two alpha theta equal to omega square minus omega naught का स्क्वायर। अब देखिए ओमेगा स्क्वायर इजकल टू क्या हो जाएगा, तो आ जाएगा omega naught square plus two alpha theta. ये आपका तीसरा रिलेशन आ गया और इस तरह से आपका फाइनल, ठीक है, circular third equation of motion for circular motion आ गया। ये तीसरा हम लोग जो ने जो है इसे इंटीग्रेशन के मेथड से जो है फाइंड कर लिया। आप लोग सीख चुके हैं किस टाइप से फाइंड करना है। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप ही वीडियो पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस टाइप से आप लोग जो है सीख गए होंगे, तीनों रिलेशन आपका आ गया है। आप लोग अच्छे से इस पर प्रैक्टिस कीजिएगा, आप लोग भी इसे खुद से डिराइव कर सकते हैं। ये आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है सर्कुलर मोशन। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उससे पहले इसका जो है हम लोग न्यूमेरिकल भी करेंगे, लेकिन ठीक है नेक्स्ट वीडियो में आप लोग उसे भी देखिएगा। लेकिन इससे पहले मैं इसके डिस्क्रिप्शन में इसका जो है लिंक डाल दूंगा, आप लोग जो है इसका पूरा notes भी वहाँ पर आपको मिल जाएगा, न्यूमेरिकल भी मिल जाएगा। आप लोग उसे बनाइए और प्रैक्टिस कीजिए और उसके बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पर कमेंट कीजिए आपको कैसा लगा, क्या दिक्कत है, मैं उसमें कुछ सुधार कर सकता हूँ तो बताइए। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में।